नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Mishra और स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों फाइनली ओला ने अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर का डिलीवरी देना शुरू कर दिया है। मैं आपको बता दूं, ओला ने चेन्नई और बेंगलुरु में दो जगह एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था, जहां पे उन्होंने 50-50 कस्टमर्स को बुलाया था और वहां पे उन्होंने ola Electric Scooter का उनको डिलीवरी दिया। हालांकि डिलीवरी देते वक्त जब ब्राउचर उन्होंने दिया और ब्राउचर देख के काफ़ी ज़्यादा कस्टमर्स एकदम शॉक हो गए, जहां पे उनको मात्र 135 किलोमीटर का Range दिखाई दिया। मैं आपको बता दूं, ओला इलेक्ट्रिक S1 Pro में आपको एक सौ इक्यासी किलोमीटर का Range मिल जाता है, लेकिन जब ब्राउचर वो कस्टमर देखिए तो बहुत ज़्यादा शौक हो गए। 135 किलोमीटर का Range वहाँ पे मेंशन था। साथ ही साथ उसमें काफ़ी ज़्यादा कंडीशन भी थी, जैसे कि आपका वेट 70 केजी होना चाहिए, आप सिंगल अगर स्कूटर चला रहे हैं तब आपके साथ कोई पिलियन नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ वेदर का भी बहुत ज़्यादा उसमें था कि 24 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहना चाहिए, और रोड के भी कुछ एक कंडीशन थे और आपके साथ कोई भी और भी व्हीकल पे कुछ भी सामान नहीं होना चाहिए। तो इन कंडीशन में अगर आप चला रहे हैं तो 135 किलोमीटर का Range. मैं आपको बता दूं, उस दिन तो ola Electric Scooter का डिलीवरी 100 लोगों को बुलाने के बावजूद भी बहुत कम लोगों को मिला है, लगभग 10 15 20 लोगों को ही मिला है डिलीवरी। एग्जैक्टली कोई मुझे आइडिया नहीं कि कितने लोगों को मिला है, लेकिन हाँ 20 लोगों से अंदर ही उन उतने ही लोगों को मिला है, लगभग 10 या फिर 15 लोगों को डिलीवरी मिला है। और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से ओला ने ये प्रक्रिया किया, जहाँ पे 100 लोगों को बुलाया और उनके नाम पे हालांकि रजिस्ट्रेशन तो हो गया इलेक्ट्रिक स्कूटर का, लेकिन डिलीवर नहीं हुआ। और इसका मेन कारण था कि जो भी ये स्कूटर वहाँ पे डिलीवरी के लिए गया था और या फिर जो भी अभी इलेक्ट्रिक स्कूटर है ओला का, वो एक बीटा वर्जन में है और उसमें कुछ एक कमियां हैं जिसे कंपनी पहले रिजॉल्व करना चाह रहा है, अपग्रेड करना चाह रहा है, उसके बाद ही कस्टमर्स को देना चाह रहा है। नहीं तो काफ़ी ज़्यादा कस्टमर शिकायत लेके आएंगे और फिर उसके बाद पब्लिकली थोड़ा ड्रामा होगा। इसीलिए ओला इससे थोड़ा सा हट रहा है और डिलीवरी नहीं दे रहा है। मैं आपको बता दूं, अभी जो प्रेजेंट में जो वर्जन ओला दे रहा है ola Electric Scooter का S1 Pro या फिर S1, तो इनमें कुछ एक कमियां हैं और ख़ास तौर पे जो कमी है, हिल होल्ड हो गया, ब्लूटूथ हो गया या फिर क्रूज कंट्रोल हो गया, ये कुछ भी वर्क नहीं कर रहा है। जो भी वीडियो में ओला ने दिखाया था कि इसमें म्यूजिक सिस्टम वगैरह है, ये है वो है, तो वो कोई भी फीचर वर्क नहीं कर रहा है। साथ ही साथ इसका ऐप भी कुछ नहीं है, तो आपको बस एक नॉर्मल पासकोड के द्वारा इसको एक्सेस करना है, तो ये सब कमियां हैं। मैं आपको बता दूं, 135 किलोमीटर का Range जो वहाँ पे दिखाया गया है वो काफ़ी ज़्यादा वैरी करता है, काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि आप खुद सोचिए अगर आप कोई कार परचेज करने जा रहे हैं और वहाँ पे अगर उसके बुक पे ऐसा लिखा हुआ है कि इसका Range, इसका माइलेज इतना किलोमीटर का है, तो आप खुद सोचिए कि ऑन ग्राउंड उसमें काफ़ी ज़्यादा अंतर हो जाता है, लगभग कम ही हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे एक लैब में वो लोग चेक करते हैं। साथ ही साथ जो टर्म एंड कंडीशन उसमें रख दिया है कि 70 केजी का वजन, तो अगर आपका वजन ज़्यादा है तो आप वजन घटाइए बढ़ाइए, तो ये सब सिस्टम है। 70 केजी का तो हर एक इंसान रहता नहीं है, कोई कम वेट का होता है, कोई ज़्यादा वेट का होता है, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब दिक्कत होगा और कस्टमर्स बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं और बहुत ज़्यादा दुखी भी हैं। कहो उनका बहुत ज़्यादा मतलब ओला से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद था, जिस हिसाब से ओला ने अपने लॉन्चिंग के समय बताया था। मैं आपको बता दूं 15 अगस्त को ola Electric Scooter लॉन्च हुआ था। हालांकि इसका जो बुकिंग है 15 अगस्त से पहले ही ओला ने शुरू कर दिया था। ओला ऐप पे लगभग जुलाई से ही इसका बुकिंग शुरू हो गया था और कई लोग जुलाई में इसको बुक कराए हैं। चार सौ निन्यानवे रुपये पे करके सूची जुलाई में बुक कराए हैं और अभी तक उनको डिलीवरी नहीं मिला। और साथ ही साथ जिन 10-20 लोगों को डिलीवरी मिला वो भी एकदम से खफा हैं और एकदम से मतलब परेशान हो गए हैं इसके Range के और इसके चार्जिंग प्रॉब्लम के वजह से। बाकी जो प्रॉब्लम है सॉफ्टवेयर इशू है वो तो आगे चल के रिजॉल्व हो जाएगा, लेकिन जो Range वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है किसी भी स्कूटर में या फिर किसी भी बाइक में या फिर कहीं भी। अगर आप कोई भी चीज़ परचेज कर रहे हैं, फोर व्हीलर परचेज कर रहे हैं तो वहाँ पे माइलेज देखते हैं, अगर डीजल पेट्रोल है तो यहाँ पे ज़रूर Range देखेंगे। तो इससे कई कस्टमर्स मतलब कट गए हैं और काफ़ी ज़्यादा कस्टमर कैंसिल भी कर दिए हैं इसको, और जो खरीदने के बारे में सोच रहे थे वो तो एकदम अपना मूड ही डाइवर्ट कर दिए हैं। तो ओला को यहाँ पे काफ़ी अच्छे से मतलब देखना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा इसके Range के ऊपर। मैं आपको बता दूं ऑन ग्राउंड आते आते जो इसको परचेज अभी किया हुआ, जिसको डिलीवरी मिल गया है, उसका जो आया है व्यू आया है, रिव्यू आया है, उसमें पता चला है लगभग लगभग 100 से नीचे ये Range दे रहा है। तो आप सोचिए कहाँ एक सौ इक्यासी किलोमीटर और कहाँ 100 किलोमीटर, लगभग लगभग आधे का फ़र्क हो जा रहा है। तो खुद अंदाज़ा लगाइए। पहली बात तो लोगों का जो पैसा 3 महीने से है वो तो अलग से है, दूसरी बात जो Range का जो झूठ बोला ओला ने ये काफ़ी गलत है। Range एटलीस्ट इतना बताना चाहिए था, अगर 150 किलोमीटर का Range बताया होता तो शायद ज़्यादा अच्छा रहता। अब 181 दिखने में थोड़ा अच्छा लग रहा है कि चलो भाई इतना ज़्यादा Range, इतना बढ़िया Range, और ऑन ग्राउंड 100 से नीचे आ रहा है तो ये तो कोई हजम होने वाली बात नहीं है और लोगों को जाहिर सी बात नहीं पसंद आएगा। अगर वहाँ पे 181 की जगह 151 किलोमीटर अगर रहता तो थोड़ा सा कस्टमर्स मतलब सेटिस्फाइड रहते कि चलो भाई पचास किलोमीटर का है गैपिंग तो कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत सबका ड्राइविंग स्किल अलग अलग होता है, तरीका अलग होता है चलाने का, कोई थोड़ा फास्ट चलता है, कोई थोड़ा स्लो चलता है, कोई मीडियम में चलता है, तो सब अलग अलग Range लेते। वहीं एथर इलेक्ट्रिक स्कूटर जो है एथर 450X, इसका Range ठीक ठाक है, जो कितना जितना कंपनी बताता है लगभग लगभग उससे थोड़ा बहुत अप डाउन होता है, तो मतलब ठीक है ओवरऑल। इसलिए अगला कोई भी अगर परचेज कर रहा है तो माइंडसेट एक बना के चलता है कि चलो मुझे 85 किलोमीटर का Range मिलेगा एथर 450X में। अब यहाँ पे Range इतना ज़्यादा दिखा दे रहा है, ब्राउचर में कुछ और लिख रहा है, पहले जो ऐड आया या फिर जो पहले आपका लॉन्चिंग के समय बताया आपने वो कुछ अलग था, तो ऐसे में कस्टमर्स बहुत ही ज़्यादा मतलब दुखी हो गए हैं और काफ़ी ज़्यादा गलत है ये, ऐसा नहीं करना चाहिए था। और जो प्रॉब्लम आ रहा है अलग से, चार्जिंग प्रॉब्लम अलग से, तो अगर आप ola Electric Scooter के ख़रीदने के बारे में सोच रहे हैं इसको, तो अपने दिमाग में इतना नोट कर लीजिए कि 100 किलोमीटर का Range आपको एस वन प्रो में मिलेगा। और इस हिसाब से मुझे लगता है कि एस वन प्रो में अगर 100 किलोमीटर का मिल रहा है तो एस वन में लगभग 60 किलोमीटर का Range मिलना चाहिए। इससे ज़्यादा Range आप उम्मीद मत रखिएगा, 60 से 70, 70 से ज़्यादा तो एकदम नहीं। तो ये माइंडसेट आप बना लीजिए कि 70 किलोमीटर का आपको एस वन में और 100 किलोमीटर का आपको एस वन प्रो में Range मिलेगा, उसके बाद ही ये परचेज करिए। हालांकि इतना बढ़िया कंपनी है और इतना बड़ा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ओपन किया हुआ है और मैन्युफैक्चर भी काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, और इसलिए मुझे लगता है कि ज़रूर काम करेगा इस पर और Range वगैरह सब कुछ सुधार हो जाएगा, लेकिन थोड़ा समय लगेगा। ये मान के चलिए कि 2022 में प्रॉपर तरीके से सेट हो जाएगा, उसके बाद ही मतलब अब पहले स्लॉट का जब प्रॉपर फाइनल डिलीवरी हो जाएगा उसके बाद ही तो कुछ पता चलेगा, और जो कमियां आएंगी कस्टमर्स चलाएंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जिसका डिलीवरी जनवरी में है, 1 जनवरी से 31 जनवरी के बीच, उनको अभी तक कोई भी फाइनल पेमेंट का लिंक नहीं मिला है, तो कस्टमर काफ़ी ज़्यादा निराश हैं और कैंसिल भी कर दिए हैं। अब सोचिए ओला का वैसे कहना है कि दिसंबर लास्ट तक फाइनल पेमेंट का लिंक दे देगा सबको, लेकिन सोचिए अब उनका पैसा भी जमा है, प्लस अगर वो रिफंड के लिए प्रोसेस कर रहे हैं तो 10-12 दिन के बाद रिफंड आ रहा है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा डिले कर रहा है ओला। तो ये सब कमियां हैं ओला का, तो ओला को थोड़ा वर्क करना पड़ेगा अच्छे से, पहले प्रॉपर सेटअप करना चाहिए था, उसके बाद कस्टमर्स को दिखाना चाहिए था, लॉन्च करना चाहिए था। हालांकि हल जल्दबाजी में बहुत ज़्यादा ओला ने मतलब इसका हाइक करवा दिया, बहुत ज़्यादा हवा में उठा दिया और फिर जाके अब सामने आ रहा है सच, और कस्टमर्स मतलब एकदम ज़्यादा परेशान है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। तब तक के लिए stay safe, drive safe, thank you for watching.